ओम नमो भगवते वासुदेवाय। दोस्तों, मैं Nirankar Tripathi आप सभी का धर्म कर्म पंचांग चैनल पर हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज मैं इस वीडियो में सपने में मरी हुई मां को देखने के विषय में बात करूंगा। दोस्तों, इससे पहले की वीडियो में हमने बताया था कि सपने में मरे हुए पिता को देखने का क्या संकेत होता है, अर्थात उसके शुभ एवं अशुभ फल के विषय में बताया था। आज आप इस वीडियो में मरी हुई माता को अगर स्वप्न में देखते हैं तो उसके क्या संकेत होते हैं, कौन सा सपना शुभ फल देगा और कौन सा अशुभ फल, क्योंकि कई सपने देखने में बहुत डरावने होते हैं पर उनका संकेत शुभ होता है, और कई सपने देखने में बहुत अच्छे लगते हैं पर उनका संकेत बहुत अशुभ होता है। तो माँ से जुड़े हुए सभी सपनों के विषय में अब आप जान लें। नंबर एक, सपने में माँ की मृत्यु देखना। दोस्तों, यह स्वप्न जितना डरावना है उतना ही शुभ है। इस स्वप्न का मतलब है कि आपकी माता जी का उम्र बढ़ने वाला है, चिंता ना करें। नंबर दो, सपने में मरी हुई माँ को देखना। दोस्तों, अगर आप ऐसा कोई सपना देखते हैं कि जिसमें आप अपनी मरी हुई माँ को देखते हैं, वह सपने में आई हो, तो वह शुभ है। नंबर तीन, सपने में मरी माँ को बुलाना। दोस्तों, अगर आपकी माता जी का स्वर्गवास हो गया है तो यदि आप कोई ऐसा सपना देखते हैं जिसमें आपकी माता आती हैं और वह आपको अपने पास बुलाती हैं, तो यह सपना आपके लिए अशुभ है। यह सपना आपको काल के मुंह में जाने का संकेत दे रहा है, अर्थात आपकी मृत्यु जल्द होने वाली है, आप सावधान हो जाइए। नंबर चार, सपने में मरी हुई माँ से लोरी सुनना। दोस्तों, यह स्वप्न आपके लिए शुभ संकेत लेकर आता है। इसका मतलब है कि आपकी माता आपसे बहुत प्रेम करती थी। छोटे मोटे संकट आपका कुछ भी नहीं बिगाड़ पाएंगे। आपकी माता का आशीर्वाद आपके साथ है, आपकी रक्षा कर रहा है। नंबर पांच, सपने में मरी हुई माँ आपसे कुछ मांगती हैं। दोस्तों, अगर आप इस प्रकार से कोई स्वप्न देखते हैं जिसमें आपकी मृत माँ आपसे कुछ मांगती हैं, तो इसका संकेत अशुभ है। आप आर्थिक तंगी से गुजरने वाले हैं, आप सावधान हो जाइए। नंबर छह, सपने में मृत माँ की फोटो देखना। दोस्तों, अगर आप सपने में स्वर्गवासी माँ का फोटो देखते हैं तो इसका संकेत है कि आप पुरानी यादों या पुरानी बातों को याद करके दुखी होने वाले हैं। अगर ऐसा स्वप्न आप देखते हैं तो आपको अकेलेपन से दूर रहना होगा, आप सावधान हो जाइए।
नंबर सात, सपने में मरी हुई माँ को आशीर्वाद देते हुए देखना। दोस्तों, यह सपना बहुत ही शुभ है। यह सपना इस बात की ओर संकेत करता है कि निकट भविष्य में आपको बहुत बड़ा लाभ होने वाला है और आपका हर कार्य पूरा होने वाला है। आपका रुका हुआ धन वापस मिलने वाला है। नंबर आठ, सपने में मरी हुई माँ को बीमार देखना। दोस्तों, अगर आपकी माँ स्वर्गवासी हो गई है और आप ऐसा सपना देखते हैं जिसमें आपकी माँ बीमार हो, तो यह सपना आपको सचेत कर रहा है कि आपके ऊपर कोई संकट आने वाला है। भूतकाल का संकट आपके जीवन में दस्तक देने वाला है। जो आपने पीछे छोड़ दिया था, उस संकट को हटा दिए थे, वह पुनः आने वाला है। आप सावधान हो जाइए। नंबर नौ, सपने में मरी हुई माँ को कुछ देते हुए देखना। दोस्तों, अगर आपकी स्वर्गवासी माँ सपने में आती हैं, आपको कपड़े देती हैं, तो यह स्वप्न बहुत ही शुभ है। आपकी माता का आशीर्वाद आप पर हमेशा बना रहेगा। आपकी माता आपसे बहुत प्रेम करती हैं और वह हमेशा आपकी रक्षा करती रहेंगी। नंबर दस, सपने में मरी हुई माँ को मारना। दोस्तों, वैसे खुली आंखों से यह सपना कोई नहीं देख सकता, लेकिन सपनों की दुनिया में कुछ भी दिखाई दे जाता है। अगर सपने में अपनी माँ को आप मार पीट रहे हैं तो यह स्वप्न आपके लिए अशुभ संकेत लेकर आया है। दोस्तों, आपका विनाश आपके ही हाथों द्वारा होने वाला है, आप सावधान हो जाइए। नंबर ग्यारह, सपने में मरी हुई माँ को जन्म देते हुए देखना। दोस्तों, यह स्वप्न अजीबोगरीब है, लेकिन इस स्वप्न का संकेत शुभ फलदायी है। इसका मतलब है कि आपकी माताजी की इच्छा अधूरी रह गई थी। आने वाले समय में आपकी माताजी आपके घर में कन्या के रूप में जन्म लेने वाली हैं और आपके साथ बचा हुआ समय व्यतीत करने वाली हैं। नंबर बारह, सपने में माँ को गुस्से में देखना। दोस्तों, अगर आप ऐसा स्वप्न देखते हैं जिसमें आपकी माताजी गुस्से में दिखाई दे रही हो, तो इसका मतलब है कि आपकी माताजी आपको सतर्क कर रही हैं कि जो कार्य तुम कर रहे हो वह सही नहीं है, आप गलत संगत पर जा रहे हो, सावधान हो जाओ, वरना आपके जीवन में परेशानियां आने वाली हैं। नंबर तेरह, सपने में मृत मां को रोते हुए या उदास देखना। दोस्तों, इस स्वप्न का संकेत अच्छा नहीं है। दोस्तों, इस स्वप्न के आने का दो कारण हो सकता है। पहला, आपकी माताजी की आत्मा को शांति नहीं मिली हुई है, या फिर आपके साथ कुछ बहुत बुरा होने वाला है। नंबर चौदह, सपने में मरी हुई माँ के पैर छूना। दोस्तों, अगर स्वप्न में आप अपनी माताजी का पैर छू रहे हैं तो यह स्वप्न संकेत देता है कि निकट भविष्य में आपके अच्छे कर्मों का फल मिलने वाला है।
आपको अपार धन एवं सम्मान मिलने वाला है। नंबर पंद्रह, मृत मां को गले लगाना। दोस्तों, यह स्वप्न दो प्रकार से आ सकता है। पहला कि मां खुशी से आपको गले लगा रही है तो यह आपके लिए शुभ संकेत है, और दूसरा, अगर आप रो रहे हैं या आपकी माताजी रो रही हैं और उस दौरान वह गले लगाती हैं तो यह अशुभ माना गया है। आप किसी बड़े भावनात्मक दर्द से गुजरने वाले हैं या गुजर रहे हैं, आपकी माता को इसकी चिंता हो रही है। नंबर सोलह, सपने में मृत मां को खाना खिलाते देखना। दोस्तों, अगर स्वप्न में आपकी मां खाना मांगती हैं तो यह स्वप्न आपके लिए बहुत अशुभ है। यह स्वप्न आपको आगाह करता है कि निकट भविष्य में आपके घर में खाने पीने की वस्तुओं का अभाव होने वाला है। और अगर आप सेवा भाव से माँ को खाना खिलाते हुए देखते हैं तो यह बहुत ही शुभ है, किसी वरदान से कम नहीं है। नंबर सत्रह, सपने में मरी हुई माँ से बातें करना। दोस्तों, ऐसा स्वप्न अक्सर लोग देखते रहते हैं। इसका संकेत शुभ और अशुभ दोनों है। शुभ संकेत यह है कि आपकी स्थिति जल्द सुधर जाएगी और अशुभ संकेत यह है कि अगर आपकी स्थिति सही है तो स्थिति डगमगाने वाली है। नंबर अठारह, सपने में मरी हुई मां का श्राद्ध देखना। दोस्तों, अगर आप ऐसा स्वप्न देखते हैं तो इसका मतलब यह है कि आपने मां की मृत्यु के बाद उनका क्रियाक्रम ठीक से नहीं किया है, तो अधूरी क्रियाक्रम को किसी विद्वान ब्राह्मण के द्वारा अतिशीघ्र करवा दें। नंबर उन्नीस, सपने में मृत माता को घर आते देखना। दोस्तों, ऐसा स्वप्न बहुत कम लोगों को देखने को मिलता है। अगर आपने देखा है तो यह आपके लिए शुभ संकेत है। आप जिस चीज को पाने के लिए लंबे समय से इंतजार कर रहे थे आपको जल्द मिलने वाला है। नंबर बीस, मरी हुई मां से झगड़ा होते हुए देखना। दोस्तों, अगर सपने में आपकी माता से आपका झगड़ा हो रहा है, आपकी माता आपको डांट रही हैं, आप अपनी माता को अपशब्द बोल रहे हैं, तो यह सपना इस बात की ओर संकेत करता है कि आपके हाथों बहुत बड़ी चूक होने वाली है। यह सपना आपके लिए बहुत अशुभ है। आप सतर्क हो जाइए, पूर्वानुमान लगाकर इसे ठीक करने का प्रयास कीजिए। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। अगर ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई हो तो लाइक और कमेंट जरूर कीजिएगा और हो सके तो इसे शेयर कीजिएगा, जिससे अन्य लोग भी इसका लाभ उठा सकें। ओम नमो भगवते वासुदेवाय।